Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, आज इस वीडियो में हम लोग sixty seventh BPSC PT re exam 2022 के लिए Practice Set नंबर 9 को डिस्कस करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, जो लोग सिक्सटी एट्थ बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी यह सेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सेट को पूरा लगाइएगा। और देखिए फ्रेंड्स, इससे पहले ऑलरेडी हम लोगों ने सेट नंबर 1 से लेकर के 8 तक को कवर कर लिया था, तो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। इन सभी वीडियोज़ का लिंक मैंने आज की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। मैंने एक अलग प्लेलिस्ट भी बना दिया है, आप चैनल पर चले जाइए, प्लेलिस्ट ओपन करके सभी वीडियोस को देख लीजिएगा। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो घंटी का निशान है उसको जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी बीपीएससी से संबंधित सिक्सटी सेवेंथ और सिक्सटी एट्थ से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जब सेशन समाप्त होगा तो इससे शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस वीडियो में हम लोग sixty seventh BPSC PT re exam के लिए Practice Set नंबर 9 को डिस्कस करेंगे। तो चलिए सेशन आज के स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आज के सेशन का पहला प्रश्न पढ़ेंगे कि सिंधु सभ्यता के लोगों के घर बने होते थे। देखिए, अगर आपको आंसर पहले से पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में देकर के बताते चलिएगा। ध्यान दीजिए, सिंधु सभ्यता प्रोटो हिस्टोरिक यानी कि प्राक ऐतिहासिक अथवा कांस्य युगीन सभ्यता थी। यह एक नगरीय सभ्यता थी और इस सभ्यता के मुख्य निवासी द्रविड़ एवं भूमध्य सागरीय थे। अच्छा, वैदिक सभ्यता जो थी ये ग्रामीण सभ्यता थी, तो इसको भी आप ध्यान रखेंगे। और सिंधु सभ्यता के लोगों के घर कच्ची ईंटों के बने होते थे। Option number A right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि पांच प्रकार के यज्ञ में मनुष्य यज्ञ था। तो पांच प्रकार के यज्ञ कौन कौन से हैं? तो ब्रह्म यज्ञ है, देव यज्ञ है, पितृ यज्ञ है, भूत यज्ञ है और अतिथि यज्ञ है। ठीक है, इसका right answer option number C हो जाएगा, अतिथि सत्कार। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की? बताइए राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स, वैदिक आर्यों ने सर्वप्रथम भगवान कृष्ण की पूजा जो है प्रारंभ किया था। तो राइट आंसर वैदिक आर्यों ने, option number B correct answer इसका हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भागवत धर्म से संबंधित प्राचीनतम अभिलेखीय साक्ष्य है, तो ये कौन सा है फ्रेंड्स? तो यह जो है यह है हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अच्छा देखिए, बेसनगर में भगवान वासुदेव के सम्मान में तक्षशिला के राजा एंटियोकस के राजदूत हेलियोडोरस ने एक गरुड़ ध्वज का जो है निर्माण करवाया था, वहाँ गरुड़ ध्वज स्थापित करवाया था। क्लियर, ये एंटियोकस का जो है राजदूत था हेलियोडोरस, जो शुंग वंश के शासनकाल में भारत आया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मिलान करना है। एक तरफ महाजनपद दिया गया है और दूसरी तरफ आधुनिक क्षेत्र जो है वो दिए गए हैं। तो देखिए मगध जो है ये क्या हो जाएगा? तो मगध का जो आधुनिक क्षेत्र है ये आपका हो जाएगा पटना और गया जिले के आसपास। वत्स का जो हो जाएगा ये आपका इलाहाबाद, कौशल का अवध और अवंती का मालवा। अच्छा, इनकी राजधानी भी याद रखेंगे। मगध का प्रारंभिक राजधानी गिरिव्रज या राजगृह थी। ठीक है, वत्स का कहाँ पर था?
तो वत्स का कौशाम्बी, कौशल का श्रावस्ती और अवंती का राजधानी जो था ये उज्जैनी था या फिर माहिष्मती, दोनों ही ध्यान रखेंगे, ठीक है। और देखिए अवंती जो था यह सबसे बड़ा महाजनपद था और मगध जो था यह सबसे शक्तिशाली महाजनपद था। तो इस तरह से याद रखेंगे, option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए प्राचीन काल का वह ग्रंथ जिसका पंद्रह भारतीय भाषा एवं चालीस विदेशी भाषाओं में अनुवाद हुआ है, तो यह ग्रंथ जो है, यह ग्रंथ कौन सा है? तो विष्णु शर्मा द्वारा रचित पंचतंत्र है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पंचतंत्र। उसके बाद अगला प्रश्न देखिए कि सांची का स्तूप किसने बनवाया? तो देखिए फ्रेंड्स सांची का स्तूप का निर्माण जो है सम्राट अशोक ने करवाया था। Option number A right answer हो जाएगा। सांची का स्तूप जो है ये मध्य प्रदेश में है और देखिए उन्नीस सौ नवासी में जो है, उन्नीस सौ नवासी में याद रखेंगे, भारत के विश्व धरोहर स्थल के रूप में इसे यूनेस्को सूची में शामिल किया गया है। उसके बाद देखिए प्राचीन काल के भारत पर आक्रमणों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालक्रम है, बताइए राइट आंसर। तो सही क्रम जो है ये यूनानी, फिर शक, फिर कुषाण। तो यूनानी, शक और कुषाण यानी कि option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न कि मानसोल्लास अथवा अभिलापितार्थ चिंतामणि नामक संग्रह जिसमें संगीत व नृत्य पर एक मूल्यवान अनुच्छेद है, किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो यह जो तैयार किया गया था यह सोमेश्वर के द्वारा तैयार किया गया था, ठीक है, सोमेश्वर के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए चोल साम्राज्य की राजधानी कहाँ पर थी? चोल वंश की स्थापना विजयालय ने किया था। किसने किया था? विजयालय ने किया था। तंजावुर जो थी राजधानी थी। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पल्लव जो शासक थे उनकी राजधानी कांचीपुरम थी। पांड्य की मदुरई थी, ठीक है, इन सबको याद रखेंगे। अच्छा, स्थानीय स्वशासन चोल प्रशासन की मुख्य विशेषता थी, ये पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि गुप्त साम्राज्य द्वारा निम्नलिखित में से किन्हें कर रहित कृषि भूमि प्रदान की जाती थी? तो ये दिया जाता था ब्राह्मणों को, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, ब्राह्मणों को भूमि अनुदान देने की प्रथा का शुभारंभ किसने किया था? तो सातवाहन शासकों ने किया था। क्लियर। चलिए उसके बाद आगे बढ़ेंगे कि अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक क्या था? तो इसका प्रतीक कमल और रोटी था, आपको याद भी होगा, कमल और रोटी था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न कि दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित है, तो ये आपका इसमें से आर्य समाज है, ठीक है। अठारह सौ पचहत्तर में इन्होंने इसकी स्थापना की थी। ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय, प्रार्थना समाज तो केशव चंद्र सेन के सहयोग से एम जी रानाडे, आत्माराम पांडुरंग और देवेंद्रनाथ ठाकुर इत्यादि लोगों ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने कांग्रेस को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधित्व बताते हुए उसका मजाक उड़ाया था? तो फ्रेंड्स यह लॉर्ड डफरिन था। इसी के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना उन्नीस सौ, अठारह सौ पचासी में की गई थी, ठीक है, अठारह सौ पचासी में ई ह्यूम के द्वारा। उस समय वायसराय लॉर्ड डफरिन था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगला प्रश्न है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सच्चिदानंद सिन्हा किसके साथ जुड़े थे? सच्चिदानंद सिन्हा किसके साथ जुड़े थे? तो देखिए सच्चिदानंद सिन्हा जो थे संविधान सभा के जो पहला अधिवेशन हुआ था उसमें ये अस्थायी अध्यक्ष चुने गए थे, यानी कि पहले ये अस्थायी अध्यक्ष थे, ठीक है। और सच्चिदानंद सिन्हा भारत छोड़ो आंदोलन के साथ जुड़े थे, तो ये आपका भारत छोड़ो आंदोलन हो जाएगा। उसके बाद देखिए प्रभावती देवी किस क्षेत्र की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी? प्रभावती देवी जो थी यह कौन थी? तो यह जयप्रकाश नारायण जी की पत्नी थी, ठीक है। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका पटना हो जाएगा। स्वतंत्रता आंदोलन में बिहार की कई महिलाओं ने महत्वपूर्ण योगदान दिया था। इन महिलाओं में सरला देवी, प्रभावती देवी, राजवंशी देवी, सुनीति देवी, राधिका देवी, ये सब प्रमुख हैं, ठीक है। राइट आंसर इसका पटना हो जाएगा। प्रभावती देवी जो थी यह पटना की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसने असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी वकालत छोड़ दी थी? असहयोग आंदोलन के दौरान चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू, विठल भाई पटेल एवं वल्लभ भाई पटेल ने अपनी वकालत छोड़ दी थी। तो यहाँ पर देखिएगा चितरंजन दास दिया गया है, ऑप्शन नंबर इसका डी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने 1923 में अस, अ, किसकी पार्टी की थी? तो असहयोग आंदोलन की जो असफलता थी उसके बाद इन्होंने स्वराज पार्टी का गठन किया था, याद रखेंगे इसको, ठीक है। चलिए उसके बाद आगे बढ़ेंगे कि रॉलेट एक्ट के विरोध में किसने लगान न देने का आंदोलन चलाने का सुझाव दिया था? तो रॉलेट एक्ट को बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील का कानून या काला कानून कहा जाता है। इसके तहत ब्रिटिश सरकार किसी भी व्यक्ति पर बिना किसी कारण बताए उसकी गिरफ्तारी कर सकती थी और इसके विरोध में स्वामी श्रद्धानंद ने लगान न देने का आंदोलन चलाने का सुझाव दिया था। स्वामी श्रद्धानंद हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद देखिए नादिर शाह के बारे में कौन सा सही नहीं है। देखिए नादिर शाह को जो है ईरान का नेपोलियन कहा जाता है, बिल्कुल सही दिया गया है। यह अपने साथ मयूर सिंहासन और कोहिनूर हीरा ईरान लेकर गया, ये भी सही है। इसने मुगल सम्राट मोहम्मद शाह रंगीला को बंदी बना लिया था, बिल्कुल मोहम्मद शाह रंगीला उस समय शासन था, शासक था जब इसने दिल्ली पर आक्रमण किया था, या दिल्ली पर आक्रमण नहीं किया था ये गलत है, इसने दिल्ली पर आक्रमण किया था सत्रह सौ उनचालीस में, 1739 में। तो ऑप्शन नंबर इसका डी जो है यह सही नहीं है। अगला प्रश्न देखिएगा कि निम्न में से सही सुमेल कौन सा इसमें से नहीं है। तो यहाँ पर देखिए गीता रहस्य दयानंद सरस्वती, ये गलत है। गीता रहस्य जो है ये बाल गंगाधर तिलक की पुस्तक है, तो option number D right answer हो जाएगा। बाकी देखिए अमृत बाजार पत्रिका मोतीलाल घोष और इसके संस्थापक कौन थे, फाउंडर कौन थे, तो शिशिर कुमार घोष थे। ये दोनों नाम याद रखना है, मोतीलाल घोष और शिशिर कुमार घोष, तो ये सही है। सोम प्रकाश, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सोम प्रकाश, इसको ध्यान रखेंगे। चलो उसके बाद देखिएगा मिलान करना है, तो झांसी हो जाएगा रानी लक्ष्मीबाई। लखनऊ से किसने किया था, बेगम हजरत महल ने किया था। कानपुर से नाना साहब ने किया था और फैजाबाद से किसने किया था, तो मौलवी अहमदुल्ला ने किया था। तो राइट आंसर अब इसको आप लोग मिला लेंगे, ठीक है। हम आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी स्मृति प्राचीनतम है।
तो देखिए स्मृति ग्रंथों में मनुस्मृति जो है सबसे प्राचीन एवं प्रामाणिक माना जाता है। यह शुंग काल का मानक ग्रंथ है। यह जो है मनुस्मृति, यह शुंग काल का मानक ग्रंथ है, याद रखेंगे मनुस्मृति इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि प्रतिलोम विवाह तब माना जाता था, प्रतिलोम विवाह तब माना जाता था जब उच्च वर्ग की नारी निम्न वर्ग के पुरुष के साथ विवाह कर लेती थी। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? उच्च वर्ग की नारी, नारी निम्न वर्ग के पुरुष के साथ विवाह कर लेती थी। तो राइट आंसर मेरे ख्याल से ऑप्शन नंबर इसका यहाँ पर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद आगे बढ़ेंगे कि बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का आविर्भाव किसके राज्य में हुआ था? तो हीनयान और महायान संप्रदाय में बट गया था चतुर्थ बौद्ध संगति के बाद कनिष्क के शासनकाल में। तो ये कनिष्क हो जाएगा, option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद चलिए कि किसे एशिया की रोशनी यानी कि लाइट ऑफ एशिया, एशिया का ज्योति पुंज कहा जाता है, तो यह गौतम बुद्ध को कहा जाता है। Option number B right answer हो जाएगा, गौतम बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है। उदयन वासवदत्ता की दंत कथा संबंधित है, तो देखिए वत्सराज उदयन और उज्जैन की राजकुमारी वासवदत्ता के प्रणय कथा का वर्णन है इसमें, उज्जैन वासवदत्ता दंत कथा, ठीक है। यह संबंधित है किससे? तो यह कौशाम्बी से संबंधित है, कौशाम्बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि रेक्सोना किसकी पत्नी थी? रेक्सोना जो थी यह सिकंदर की पत्नी थी। तो यहाँ पर देखिए सिकंदर दिया गया है, सिकंदर महान, इसने भारत विजय का अभियान जो है 326 ईसा पूर्व में शुरू किया था, ये भी आप ध्यान रखेंगे। काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना किसके अभिलेख में मिलता है? तो फ्रेंड्स यह मिलता है रुद्रदामन के अभिलेख में, ठीक है, रुद्रदामन काठियावाड़ के रुद्रदामन के अभिलेख में, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि मिनांडर को किसने बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था? तो देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? अच्छा, आपने पढ़ा होगा कि मिनांडर के प्रश्न और नागसेन का जो उत्तर है यह मिलिंद पन्हो नामक एक ग्रंथ जो है उसमें संग्रहित है, ठीक है, मिलिंद पन्हो। देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? नागसेन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि इसमें से गलत कौन सा है। देखिए गलत जो है यहाँ पर देखिएगा तोकलापियम जो है ये हिंदी व्याकरण ये गलत है। तोकलापियम जो है यह एक तमिल व्याकरण ग्रंथ है, ठीक है, याद रखेंगे यह तमिल व्याकरण ग्रंथ है और इसके लेखक जो है यह कौन है? तो तोलकिपियर है, यहाँ मैं लिख देता हूँ तोलकिपियर इसके लेखक हैं, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति अग्निकुंड से हुआ है? तो राजपूतों की उत्पत्ति जो है यह अग्निकुंड से हुआ है। इस मत का प्रथम सूत्रपात जो चंद्रवरदाई हैं उनके जो ग्रंथ है पृथ्वीराज रासो इसी में मिलता है। तो पृथ्वीराज रासो चंद्रवरदाई राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे कि सिमुलतला आवासीय विद्यालय की स्थापना किस विश्वविद्यालय के तर्ज पर की गई? तो यह की गई थी नेतरहाट आवासीय विश्वविद्यालय के तर्ज पर। यहाँ पर देखिए नेतरहाट आवासीय विद्यालय के तर्ज पर, ठीक है, विश्वविद्यालय नहीं विद्यालय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार के, बिहार से प्राप्त पहले द्विभाषी अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो बिहार से प्राप्त पहले द्विभाषी अभिलेख का संबंध जो है यह शेरशाह सूरी से है। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए देश में प्रति व्यक्ति न्यूनतम आय वाला राज्य जो है कौन सा है? इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है, ये प्रश्न आपके लिए है। सबसे ज़्यादा जो प्रति व्यक्ति आय है ये कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स ये गोवा में है। और यहाँ पर सबसे अंतिम पूछा गया है, न्यूनतम पूछा गया है। इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइए। पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा और मुजफ्फरपुर में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए यहाँ पर जो है बांगर मिट्टी पाई जाती है। कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो ध्यान रखेंगे बांगर मिट्टी पाई जाती है। Option number B right answer हो जाएगा। बांगर और खादर आपने पढ़ा है, ये जलोढ़ मिट्टी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि बिहार में चावल शोध एवं विकास संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो फ्रेंड्स यह अवस्थित है कहाँ पर? तो आरा में है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद देखिए राज्य में बुद्ध जयंती पर्व का आयोजन कब किया जाता है? तो देखिए राज्य में बुद्ध जयंती पर्व का आयोजन जो है यह किया जाता है वैशाख पूर्णिमा के दिन। तो यहाँ पर देखिए वैशाख पूर्णिमा दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए बिहार पर्यटन की टैगलाइन क्या है? तो इसका टैगलाइन ब्लिसफुल बिहार है। क्या है? ब्लिसफुल बिहार है। Option number D correct answer होगा इसका। उसके बाद देखिए बिहार राज्य के कितने प्रतिशत धरातल पर जलोढ़ मिट्टी है? तो जलोढ़ मिट्टी जो है यह लगभग 90% धरातल पर है बिहार के, तो 90% यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। फिल्म सिटी का निर्माण कहाँ होना प्रस्तावित है? फिल्म सिटी का निर्माण जो है यह राजगीर में होना प्रस्तावित है, तो राजगीर इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स 41 से लेकर के यहाँ पर ध्यान देंगे, 41 से लेकर के 50 तक में जो है मैथ के प्रश्न है, ठीक है। इसका आंसर हमेशा की भांति मैं वीडियो के लास्ट में आपको बता दूंगा। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग 51 पर। यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर 51 का रहा है कि रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? रक्तदाब का नियंत्रण जो है यह कौन करता है? देखिए यदि शरीर में रक्तदाब कम होता है तो एड्रिनल ग्रंथि से एड्रेनलिन हार्मोन निकलता है जो रक्तदाब को बढ़ाता है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा एड्रिनल ग्लैंड यानी कि अधिवृक्क ग्रंथि। लीवर किससे भरपूर स्रोत है? भरपूर स्रोत जो है यह वसा घुलनशील विटामिन से है। Option number B right answer हो जाएगा। वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं? तो विटामिन देखिए कौन कौन से हैं जो वसा में घुलनशील हैं, तो ये विटामिन के है, विटामिन ई है, के ई, विटामिन डी और विटामिन ए, यानी कि ये चार विटामिन जो है यह वसा में घुलनशील है, ठीक है। चलिए, और विटामिन बी और विटामिन सी यह जल में घुलनशील विटामिन है। Option number B right answer होगा इसका। देखिए मनुष्य में परजीवी ग्रसन पैदा करने वाले कृमियों के अध्ययन को कहते हैं, तो इसको क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है helminthology. Option number A right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए, उभयचर या सरीसृपों का अध्ययन जो है यह हर्पेटोलॉजी कहलाता है। इक्थियोलॉजी जो है यह मछली का पालन, ठीक है, इससे जुड़ा हुआ है मछली और मछली का पालन का अध्ययन। चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे कि एक पक्षी तथा कीट के पर पर क्या होते हैं। एक पक्षी तथा कीट के पर पर जो है यह समवृत्ति अवयव होते हैं, ठीक है, समवृत्ति हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिएगा कि ब्लड यानी कि रक्त कैंसर को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स इसको जाना जाता है ल्यूकेमिया के नाम से, ठीक है। इसमें क्या होता है तो देखिए इस कैंसर में सामान्य रक्त कोशिकाओं में श्वेत रक्त कोशिकाओं की मात्रा असामान्य तरीके से बढ़ जाती है। ल्यूकेमिया राइट आंसर हो जाएगा इसका। देखिए पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र यानी कि सेंटर फॉर इकोलॉजिकल साइंस जो है यह बेंगलुरु में स्थित है। उसके बाद देखिए गेहूं के पौधे का वानस्पतिक नाम क्या है? इसका जो वानस्पतिक नाम है वो क्या है? ट्रिटिकम, बताइए, ट्रिटिकम एस्टिवम। ऑप्शन नंबर यहाँ बी राइट आंसर हो जाएगा, ट्रिटिकम एस्टिवम, ठीक है। यहाँ मैं लिख देता हूँ अंग्रेजी में A E S T I V U M, ठीक है, ट्रिटिकम एस्टिवम। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गाजर के लिए सही है? गाजर के लिए सही जो है बताइए। तो देखिए गाजर में खाद्य भंडारण के लिए मुख्य मूल का अपरिवर्तन हो जाता है और देखिए गाजर में विटामिन ए जो होता है यह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसमें पित्ताशय नहीं होता है? पित्ताशय जो है ये किसमें नहीं होता है? तो बिना रीढ़ की हड्डी वाले पशुओं में पित्ताशय नहीं होता है। तो यहाँ पर देखिएगा, और अधिकतर रीढ़ वाले हड्डी के जो पशु हैं उसमें पित्ताशय होता है, परंतु कुछ अपवाद हैं जैसे कि घोड़ा, चूहा, इन सब में जो है पित्ताशय जो है नहीं होता है। तो यहाँ पर देखिएगा राइट आंसर इसका चूहा दिया गया है, अभी मैंने बताया था घोड़ा चूहा, तो यहाँ पर चूहा दिया गया है। अगला प्रश्न है कि पौधे का कौन सा भाग भोजन संश्लेषित करता है? तो भोजन जो है आपका पता है आपको कि यह पत्तियां जो है भोजन संश्लेषित करती हैं, पत्तियों के द्वारा भोजन तैयार किया जाता है, तो ये पत्तियां हो जाएगा। उसके बाद देखिए एम आर आई, इसका फुल फॉर्म क्या होता है बताइए? एम आर आई का full form magnetic resonance imaging, ठीक है। चलिए, और इसमें पूछा गया है कि एम आर आई मशीन में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो अभी मैंने बताया मैग्नेटिक नाम में ही है, तो इस तरह से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चुंबकीय तरंग। अगला प्रश्न है कि प्रकाश तरंगों के वायु से कांच में जाने पर जो चर यानी कि जो वेरिएबल प्रभावित होते हैं वो कौन-कौन से हैं? तो देखिए जब कोई प्रकाश तरंग वायु से कांच या किसी अन्य माध्यम में प्रवेश करता है तो प्रकाश की आवृत्ति नहीं बदलती है, प्रकाश की आवृत्ति सेम रहती है, लेकिन उसका तरंग दैर्ध्य और उसका वेग जो है बदल जाता है। तो यहाँ पर देखिएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से यंत्र का प्रयोग आर्द्रता मापने के लिए किया जाता है? तो आर्द्रता हाइग्रोमीटर से नापा जाता है, ठीक है, हाइग्रोमीटर से, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अदीप्त पिंड है? इसमें से अदीप्त पिंड बताइए, तो अदीप्त कौन होते हैं? तो देखिए जो स्वयं के प्रकाश से प्रकाशित नहीं होते हैं उन्हीं को अदीप्त कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें से अदीप्त जो है वो आपका कौन सा हो जाएगा बताइए? करेक्ट आंसर जो हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ग्रह जो है यह सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। उसके बाद देखिएगा कि सामान्य चुंबकीय क्षेत्र किससे दर्शाया जाता है? सामान्य चुंबकीय क्षेत्र जो है तो देखिए एक समान चुंबकीय क्षेत्र को समानांतर लाइनों से दर्शाया जाता है, समानांतर लाइनों से दर्शाया जाता है। उसके बाद देखिए तड़ित चालक बनाने में प्रयुक्त धातु कौन सी है? तो तड़ित चालक जो है इसमें कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर इसका कॉपर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कॉपर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ध्यान रखेंगे कॉपर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए रेल पटरियां अपने वक्रों पर किस कारण से यहाँ पर देखिए बेंड की गई होती हैं, ठीक है, ये ब्रेक बैंक लिखा गया है तो बेंड की गई होती है। तो बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? रेल पटरियां अपने वक्रों पर बेंड की गई होती है, इसका कारण है कि रेलगाड़ी के बाहर के क्षैतिज घटक से आवश्यक अभिकेंद्रीय बल यानी कि सेंट्रीपिटल फोर्स प्राप्त किया जा सकता है, इसीलिए। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा अभिकेंद्रीय बल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी होगा करेक्ट आंसर, क्लियर। चलिए उसके बाद आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि बॉल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो बॉल पेन जो है यह केशिकत्व और पृष्ठीय तनाव के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो यहाँ पर देखिएगा पृष्ठीय तनाव दिया गया, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्न में से किसमें संवहन होता है? निम्न में से संवहन जो है किसमें होता है, बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए संवहन जो होता है ना यह किसमें होता है, ठोस में नहीं होता है। संवहन जो होता है यह केवल द्रव और गैस में होगा। तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। याद रखेंगे संवहन जो है यह ठोसों में नहीं होता है। चलिए अगला प्रश्न है कि जल में कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर बना सोडा वाटर क्या है? तो फ्रेंड्स यह जो है यह अम्लीय प्रकृति का होता है। किस प्रकृति का होता है? अम्लीय प्रकृति का होगा। तो यहाँ पर देखिए इसकी प्रकृति जो है अम्लीय होती है, option number C right answer हो जाएगा इसका। अगला प्रश्न है कि संवेदनाहारी यानी कि जो एनेस्थेटिक है उसके रूप में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है किसका? नाइट्रस ऑक्साइड का। यहाँ पर देखिए एन टू ओ जिसको कि लाफिंग गैस कहा जाता है। उसके बाद देखिए ठोस पदार्थों में अणु, बताइए ठोस पदार्थों में अणु दृढ़ता से परस्पर अंतराण्विक आकर्षण बल द्वारा बंधे रहते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर इसमें से क्या होगा बताइए, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गति नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि धातुओं की धोती का कारण होता है। धातुओं की धोती का कारण मुक्त इलेक्ट्रॉनों की मौजूदगी के कारण प्रकाश का परावर्तन है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में प्रयोग लाई जाती है। यहाँ पर कृत्रिम पूछा गया है, तो फलों को कृत्रिम से पकाने हेतु एथिलीन गैस जो है अभी उपयोग किया जा रहा है, ठीक है। एसिटिलीन का भी इसका उपयोग किया जाता है, लेकिन एसिटिलीन पर जो है प्रतिबंध लगा दिया गया है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एथिलीन मेरे हिसाब से इसका राइट आंसर होना चाहिए। यह प्राकृतिक हार्मोन भी है जो फलों के पकाने में सहायक होता है। हालांकि एसिटिलीन का भी इस्तेमाल किया जा रहा है लेकिन प्रतिबंधित है यह, ठीक है। तो मेरे हिसाब से तो एथिलीन होगा, आप एक बार कमेंट करके बताइएगा। चलो उसके बाद देखिए निम्नलिखित किसी पदार्थ में यदि कुछ बूंद सांद्रित सल्फ्यूरिक एसिड डाल दिया जाता है तो वह काला हो जाता है, बताइए कौन से पदार्थ में? तो देखिए ये जो शर्करा है ना, शर्करा में अगर कुछ बूंद सांद्रित सल्फ्यूरिक अम्ल डाल दिया जाता है तो पहले ये हल्का भूरा होता है और फिर काले रंग में परिवर्तित हो जाता है। राइट आंसर इसका हो जाएगा शर्करा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि सक्रियत, यहाँ पर देखिए सक्रियत अपंक उपचार क्या, उसको क्या कहते हैं, यानी कि एक्टिवेटेड स्लज ट्रीटमेंट, ठीक है, एक्टिवेटेड स्लज ट्रीटमेंट। तो यह एक जैविक उपचार है। क्या है फ्रेंड्स? यह एक जैविक उपचार यानी कि बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट है। Option number C right answer होगा इसका। चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकते हैं क्योंकि उनमें किसकी मात्रा अधिक होती है? तो चॉकलेट में जो है इसमें कैडमियम और लेड यानी कि कैडमियम और सीसा की मात्रा जो है अधिक होती है। तो यहाँ पर सीसा दिया गया है, ऑप्शन नंबर इसका सी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि जब जल स्वयं रासायनिक रूप से किसी तत्व या खनिज के साथ मिलता है तो उससे क्या कहते हैं? तो उसको कहा जाता है जलयोजन। क्या कहा जाता है उसको? जलयोजन कहा जाता है। उसके बाद देखिए आवृत्ति नियम निम्नलिखित में से किसने दिया था? आवृत्ति नियम जो है यह दमित्री मेंडलीव ने दिया था, ठीक है। किसने दिया था? दमित्री मेंडलीव ने, यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसके बाद देखिए कार्बन के यहाँ पर दिया गया six point zero two three into ten to the power twenty two परमाणु पर का भार इसका कितना होता है? इसका भार होता है कितना? इसका भार होता है, बताइए राइट आंसर, करेक्ट आंसर यहाँ ट्वेंटी थ्री जो होता है ना, six point zero two three into ten to the power twenty three, इसका भार होता है बारह ग्राम। अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर इसका बारह ग्राम होता है, लेकिन यहाँ पर ट्वेंटी टू पावर पर दिया गया, यानी कि एक शून्य कम दिया गया, तो इसलिए इसका भार कितना हो जाएगा? वन पॉइंट टू ग्राम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि संवैधानिक राजसी का अर्थ क्या है? संवैधानिक राजसी का अर्थ एक ऐसी सरकार से है जहां राजा संवैधानिक तौर पर राज्य का प्रमुख होता है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा?
बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, संविधान द्वारा प्राप्त शक्ति के अनुसार राजा के द्वारा शक्तियों का प्रयोग। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से क्या स्वतंत्रता और स्वाधीनता में बाधक है? तो स्वतंत्रता और जो स्वाधीनता है इसमें बाधक जो है ये संसाधनों का केंद्रीकरण जो है लोकतंत्र में स्वतंत्रता और स्वाधीनता का बाधक है, केंद्रीकरण। ठीक है, यहाँ पर option number A right answer होगा इसका। निम्नलिखित में से किस एक के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है? बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका अनुच्छेद 201 है। ठीक है, अनुच्छेद इसका 201 है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि फ्रांस में आतंक के शासन के दौरान निम्न में से किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो रॉबस्पियर के समय में जो है इसने फ्रांस में आतंक का शासन हुआ था, रॉबस्पियर राइट आंसर हो जाएगा इसका। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अनुसार भारतीय संविधान में अंतर्राज्यीय परिषद के संबंध में प्रावधान है? तो यह अनुच्छेद दो में है। ठीक है, इसके अंतर्गत केंद्र और राज्य में समन्वय स्थापित करने के लिए अनुच्छेद दो के तहत जो है अंतर्राज्यीय परिषद का गठन जो है राष्ट्रपति कर सकता है। क्लियर है। इसका स्थापना 28 मई 1990 को हुई थी और इसकी पहली बैठक जो है यह 10 अक्टूबर 1990 को हुई थी, 10 अक्टूबर के दिन। ठीक है, चलिए राइट आंसर इसका दो हो जाएगा। उसके बाद देखिए चुनाव आयोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत स्थापित किया जा सकता है? तो अनुच्छेद 324 से लेकर के तीन सौ उनतीस तक में जो है चुनाव आयोग से संबंधित प्रावधान है। यहाँ पर देखिए 324 दिया गया है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति क्या है? ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति जो है यह क्या है? तो फ्रेंड्स यह जो है बताइए क्या है? तो यह एक प्रशासनिक प्राधिकरण है। Option number B right answer होगा इसका। उसके बाद देखिए यदि केंद्रीय संसद को राज्य सूची में शामिल विधायी शक्तियों और विषयों का ग्रहण करना हो तो इस आशय का प्रस्ताव किसके द्वारा पारित किया जाएगा? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए फ्रेंड्स, संसद को राज्य सूची में शामिल विधायी शक्तियों और विषयों को ग्रहण करना हो तो इस आशय का प्रस्ताव राज्यसभा के द्वारा पारित किया जाएगा। संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास एक के तहत राज्य सूची के राष्ट्रीय हित में विषयों को ग्रहण करने की शक्ति राज्यसभा को प्रदान की गई है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका correct answer option number C हो जाएगा, राज्यसभा। उसके बाद देखिएगा कि मूल अधिकारों से संबंधित मामला निम्नलिखित में से कौन सा है? तो फ्रेंड्स मूल अधिकार से संबंधित जो मामला है यह आपका हो जाएगा उन्नीस सौ सड़सठ का गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य मामला, यानी कि गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य मामला, option number A right answer इसका हो जाएगा। ठीक है, इसमें सर्वोच्च न्यायालय द्वारा मूल अधिकारों को संसद की संविधान संशोधन की शक्ति से ऊपर माना गया है। अगला प्रश्न है कि भारत के उपराष्ट्रपति पर अभियोग किसके द्वारा लाया जा सकता है?
तो फ्रेंड्स यह जो है उपराष्ट्रपति पूछा गया है, तो इसलिए ध्यान से आंसर इसका देंगे। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका राज्यसभा हो जाएगा, ठीक है। और वहीं अगर राष्ट्रपति पर महाभियोग पूछता तो यह संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है, राज्यसभा या फिर लोकसभा में भी। उसके बाद देखिए अफ्रीका का सर्वोच्च शिखर माउंट किलिमंजारो कहाँ पर अवस्थित है? तो माउंट किलिमंजारो जो है यह तंजानिया में है। कहाँ पर है फ्रेंड्स? यह तंजानिया में है। इसका राइट आंसर तंजानिया हो जाएगा, तंजानिया में है यह। भारतीय चावल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स यह जो है सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट यह कटक में है, उड़ीसा के कटक में है। Option number A right answer होगा। लावा मिट्टियाँ पाई जाती हैं, लावा मिट्टी जो है यह कहाँ पाई जाती है? तो देखिए पश्चिमी भारत में जो काली मिट्टी का निर्माण हुआ है, काली मिट्टी जिसको कि रेगुर मिट्टी कहा जाता है, इसका निर्माण लावा से हुआ है। मालवा का पठार इसी दक्कन ट्रैप की काली मिट्टी क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो मालवा का पठार हो जाएगा इसका राइट आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन धौलाधर श्रेणी क्षेत्र की प्रमुख जनजाति है? धौलाधर श्रेणी क्षेत्र की जो प्रमुख जनजाति है बताइए वो कौन सा है? तो देखिए यह गद्दी जनजाति है, गद्दी राइट आंसर इसका हो जाएगा। कौन सी जनजाति है? गद्दी जनजाति है, ठीक है। चलिए हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है गद्दी जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, अगला प्रश्न। अब देखिए अगला प्रश्न है हमारा कि पश्चिम यूरोप का तापमान बढ़ाने के लिए कौन सी जो धारा है वह उत्तरदायी है? तो यह धारा जो है, यह धारा कौन सी है बताइए राइट आंसर। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो आपका हो जाएगा इसमें से option number B gulf stream, ठीक है, गल्फ स्ट्रीम। अगला प्रश्न है कि डोलोमाइट क्या है? डोलोमाइट क्या है बताइए राइट आंसर। अच्छा गल्फ स्ट्रीम जो है यह उत्तरी अटलांटिक महासागर में प्रवाहित होती है, यानी कि अटलांटिक महासागर की यह धारा है। डोलोमाइट क्या है? तो डोलोमाइट जो है एक कार्बोनेट खनिज है जो कैल्शियम मैग्नीशियम कार्बोनेट से बना है। यह अवसादी चट्टान कार्बोनेटेड डाल्ट स्टोन का रूप है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए राइट आंसर इसका अवसादी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे 97 नंबर कि निम्न मानव निर्मित विपदाओं में कौन सी सामाजिक रूप से है? तो ये आपका इसमें से कौन सा हो जाएगा बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गृहदा, मानव निर्मित विपदा है या गृहदा। बाकी जो है ये प्राकृतिक आपदा है। उसके बाद देखिए मोरेन कहाँ बनते हैं? मोरेन जो है ये कहाँ बनते हैं? तो देखिए मोरेन जो बनते हैं यह हिमानी क्षेत्र में बनता है, ठीक है, मोरेन हिमानी क्षेत्र में बनता है। भूकंप की तीव्रता मापन वाला यंत्र को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सिस्मोग्राफ दिया गया, option number D right answer इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक दूसरे से लंबवत, ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज रेखाओं की श्रृंखला के नेटवर्क को किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स इसको जाना जाता है किस रूप में बताइए?
तो इसको कहा जाता है ज्योग्राफिक कोऑर्डिनेट्स सिस्टम, ठीक है, यानी कि हिंदी में इसको भौगोलिक समन्वय तंत्र कहा जाता है। तो इसका correct answer option number D हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न है कि पृथ्वी कितनी पुरानी है, इसका निर्धारण किस प्रकार किया जाता है? तो इसका निर्धारण जो है रेडियोमेट्रिक काल निर्धारण के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा, रेडियोमेट्रिक काल निर्धारण, ठीक है। उसके बाद देखिएगा कि भारत में रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? तो भारत में रेल के डिब्बे पंजाब के कपूरथला और तमिलनाडु के पेरम्बूर में बनाए जाते हैं। Option number B right answer हो जाएगा। हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है? हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी जो है नामचा बरवा है। यह अरुणाचल और तिब्बत की सीमा पर स्थित है, नामचा बरवा। उसके बाद देखिए कि भारत का कृत्रिम बंदरगाह, भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह जो है यह चेन्नई बंदरगाह है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। हरित क्रांति सबसे अधिक सफल रही थी, तो हरित क्रांति जो है इसकी शुरुआत उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुई थी। भारत में हरित क्रांति का जनक किसको माना जाता है? तो एम एस स्वामीनाथन को, और विश्व में नॉर्मन बोरलॉग को, ठीक है। और यह सफल रही थी पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। तो यहाँ पर देखिएगा पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से मुद्रास्फीति का मुख्य कारण कौन सा है? मुद्रास्फीति का मुख्य कारण क्या है? तो मुख्य कारण पूंजी पूर्ति में वृद्धि होना होता है, पूंजी पूर्ति में वृद्धि। तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। अर्थशास्त्र किस भाषा से लिया गया है? तो अर्थशास्त्र जो है यह यूनानी भाषा से लिया गया, यूनानी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में दार्शनिक मुद्रा प्रणाली किस वर्ष शुरू की गई थी? तो भारत में यह प्रणाली उन्नीस सौ सत्तावन में अपनाई गई थी, 1957 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए वार्षिक योजनाएं की समयावधि क्या थी? तो देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले ध्यान देंगे कि भारत में अब तक कुल 12 पंचवर्षीय योजनाएं संचालित की गई हैं, ठीक है। पहला पंचवर्षीय योजना जो था ये उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक था और बारहवीं जो था ये 2012 से 2017 तक था, ठीक है। यहाँ में एक दो हज़ार बारह से 2017 तक, ठीक है। और तीन योजना अवकाश था, तीन वार्षिक योजनाएं चलाई गई थी। कब कब? तो उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ, फिर उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़सठ उनहत्तर, उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ, फिर उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर, और फिर जो था एक उन्नीस सौ कब से कब तक? तो उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ अस्सी तक था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा उन्नीस सौ उन्यासी उन्नीस सौ अस्सी, तो यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ, फिर अड़सठ से उनहत्तर। तो यहाँ पर मेरे ख्याल से इसका राइट आंसर होना चाहिए था आपका ऑप्शन नंबर डी होना था। उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर डायरेक्ट लिखा गया है, लेकिन तीन जो थी उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ, फिर अड़सठ से उनहत्तर और एक उन्नीस सौ उनासी से उन्नीस सौ अस्सी था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे कि एच डी आर, देखिए एच डी आर लिखा गया है, मानव विकास सूचकांक जिसको कहा जाता है, मानव निर्धनता यहाँ पर दिया गया है। यह कब जारी किया गया था?
देखिए एच डी आर जो है सबसे पहले लॉन्च किया गया था 1990 में पाकिस्तान के अर्थशास्त्री महबूब उल हक के द्वारा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे कि मांग पैदा करने के लिए ज़रूरत है, तो मांग पैदा करने के लिए ज़रूरत जो है यह है आय की। ठीक है, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, आय की ज़रूरत है। ठीक है, आय के घटने बढ़ने पर मांग भी घटती बढ़ती है। जवाहर रोजगार योजना क्रियान्वित की जाती है, तो देखिए जवाहर रोजगार योजना जो है यह प्रभाव में कब आई थी, तो 1 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को, और इस कार्यक्रम में केंद्र राज्य की हिस्सेदारी अस्सी अनुपात बीस में होता है। ठीक है, और देखिए यह योजना जो है, यह योजना और इसका क्रियान्वयन की जिम्मेदारी ग्राम पंचायतों की है। राइट आंसर इसका हो जाएगा यहाँ पर ग्राम पंचायतों के द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि भारत में पूंजी प्रधान उद्योग का सर्वोत्तम उदाहरण कौन सा है। यहाँ पर देखिए सभी ऑप्शन दिया गया है, बताइए इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा। तो पूंजी प्रधान जो उद्योग है उसका सर्वोत्तम उदाहरण जो है यह आपका इसमें से हो जाएगा इस्पात उद्योग। ठीक है, स्टील इंडस्ट्री हो जाएगा। राइट आंसर इसका यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बिहार राज्य का जनसंख्या घनत्व भारत राज्य के जनसंख्या घनत्व से कितना अधिक है, जनगणना 2011 के अनुसार। तो बिहार का जो जनसंख्या घनत्व है ये 1106 है और भारत का जो है ये कितना है, तो भारत का 382 है। तो कितना अधिक है यहाँ पर देख लीजिएगा, घटाइएगा तो 4, उसके बाद 2 और ये बच गया कितना 10, तो 10 में से 3 जाएगा तो 7, यानी कि 724 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन ई जो है इनमें से कोई नहीं करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए पूरे देश में स्मार्ट सिटीज़ पर धन खर्च करने के मामले में पटना का कौन सा स्थान है, पूरे देश में स्मार्ट सिटी मिशन पर पैसा खर्च के मामले में भागलपुर का कौन सा स्थान है। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, इसमें पटना का स्थान बासठवां स्थान है। ठीक है, पटना का स्थान जो है ये आपका बासठवां है और इसमें भागलपुर का भी पूछा गया है, तो भागलपुर का जो है ये इक्यानवेवा हो जाएगा। तो option number A right answer इसका हो जाएगा। स्मार्ट सिटी पटना, भागलपुर, बिहार शरीफ और मुजफ्फरपुर, चार स्मार्ट सिटी का नाम याद रखेंगे। बिहार राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना कब हुई थी? तो बिहार राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना 1959 में की गई थी। बिहार में किस स्थान से दो यक्ष मूर्तियां प्राप्त हुई हैं? तो दो यक्ष की मूर्तियां जो हैं यह पाटलिपुत्र से प्राप्त हुई हैं। अगला प्रश्न है कि राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय भागलपुर की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना 1970 में की गई थी। संध्या प्रहरी की स्थापना किस वर्ष की गई? संध्या प्रहरी की स्थापना तो उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। चाणक्य पुरस्कार किस विद्या के लिए दिया जाता है? तो चाणक्य पुरस्कार जो है ये विज्ञान के लिए दिया जाता है। विज्ञान इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार से प्राप्त पहले द्विभाषी अभिलेख का संबंध किस शासक से? देखिए यहाँ प्रश्न जो है यहाँ पर टाइपिंग में एरर हुआ है, तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि यह शेर शाह, यहाँ देखिए टाइपिंग में थोड़ा थोड़ा कहीं एरर हुआ है, शेर शाह, ठीक है, ये ऑलरेडी रिपीट हो गया है प्रश्न। उसके बाद देखिए यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में नालंदा महाविहार को किस वर्ग के तहत सम्मिलित किया गया है?
तो देखिए बिहार के दो स्थल हैं जो विश्व विरासत स्थल के रूप में शामिल, एक महाबोधि मंदिर परिसर जिसको कि 2002 में शामिल किया गया था, और ये जो आपका नालंदा महाविहार है इसको सांस्कृतिक स्थल के रूप में जो है 2016 में शामिल किया गया है, तो सांस्कृतिक हो जाएगा। उसके बाद देखिए हाल ही में महिला विकास निगम के द्वारा शुरू की योजना के अनुसार अनुसूचित जाति के महिलाओं के स्वावलंबन और विकास के लिए कितने रुपये का ऋण उपलब्ध कराया जाएगा? बताइए इसका करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा? तो ये आपका यहाँ पर दस हज़ार हो जाएगा। Option number A right answer हो जाएगा, दस हज़ार दिया जाएगा पहले स्टेज में, ठीक है, पहले स्टेज में दस हज़ार दिया जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि बिहार बजट 2021-22 के अनुसार कुल व्यय बजट का कितना अनुमानित किया गया है? तो ये किया गया है दो लाख, बताइए दो लाख अठारह हज़ार तीस करोड़, तीन सौ दो करोड़, यहाँ में देखिए लिखा गया दो लाख अठारह हज़ार तीन सौ दो करोड़ और सत्तर लाख रुपया, ठीक है, option number A right answer इसका हो जाएगा। वही दो हज़ार अगर बाईस तेईस में पूछा जाए तो, तो इसको भी याद रखेंगे two three seven six nine one point one nine crore, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीएम मोदी ने किस शहर में एक पायलट परियोजना के तहत तीन ई हंड्रेड इथेनॉल वितरण स्टेशन शुरू किया है? तो ये कहाँ पर किया है? तो यह पुणे में किया है, ठीक है, पुणे में किया है, ध्यान रखेंगे। चलिए पुणे इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व कीट दिवस जो है कब मनाया जाता है? तो यह छः जून के दिन मनाया जाता है, ठीक है, छः जून के दिन। अच्छा तीन जून के दिन विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है, ये याद रखेंगे, विश्व साइकिल दिवस तीन जून के दिन मनाया जाता है। ट्रिक मैं बता देता हूँ, ये सपोज साइकिल है, मान लीजिए ये साइकिल है, मुझे साइकिल बनाना नहीं आता है बढ़िया से, ये आपका साइकिल हो गया। अब देखिए साइकिल पर हम बचपन में थे ना, तो यहाँ पर तीन लोग बैठते थे, एक यहाँ फ्रेम पर बैठ जाता था, एक सीट पर बैठ जाता था और पीछे कैरियर पर बैठ जाता था। तो तीन जन बैठते थे साइकिल पर। कितने जन बैठते थे? तीन जन। तो इस तीन जून से मैंने तीन जून, तीन जन से तीन जून बना दिया और तीन जून तीन जन बाईसाइकिल, ठीक है, याद रखेंगे। उसके बाद देखिए प्रतिष्ठित 2021 नेचर टीटीएल फोटोग्राफी अवार्ड के विजेता का नाम बताइए। तो ये कौन है? तो ये केरल के थॉमस विजयन है। Option number C right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा पुस्तक का नाम क्या है, तो यहाँ थोड़ा सुधार करेंगे, 1232 kilometre the long journey home, ठीक है, बताइए 1232 किलोमीटर लॉन्ग जर्नी होम के लेखक कौन है? तो यह जो एक मिनट किसके द्वारा लिखी गई है, हाँ तो देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, बताइए करेक्ट आंसर। तो राइट आंसर इसका बताना है आपको यहाँ पर, बताइए करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, विनोद कापरी, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। और देखिए ये जो बिहार में प्रवासी जो थे, जो लौट रहे थे कोरोना के दौरान, उन्हीं की यात्रा का यह वर्णन करती है पुस्तक। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसे विश्व बैंक शिक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है रंजीत सिंह दिसाले को। रंजीत सिंह दिसाले को जो है नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है हमारा कि सामी खेदिरा ने हाल ही में संन्यास लेने की घोषणा की है, वह निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो सामी खेदिरा हैं यह जर्मनी के फुटबॉलर हैं, ठीक है। चलिए जर्मनी हो जाएगा राइट आंसर, और ये फुटबॉल के खिलाड़ी हैं। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसे जो है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, भारतीय रिजर्व बैंक ने, ठीक है, किसे भारतीय रिजर्व बैंक के जो नए प्रबंध निदेशक के रूप में जो है, प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? विश्ववीर आहूजा को, विश्ववीर आहूजा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने डिजिटल शिक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए छात्रों के लिए योन टैब शुरू किया है? तो यह शुरू किसने किया है बताइए, करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर लद्दाख हो जाएगा। Option number B right answer हो जाएगा लद्दाख, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे अब। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स हमारा कि किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने ज्ञान कार्यकर्ताओं का समर्थन करने करके राज्य में नौकरी की संभावना को बढ़ावा देने के लिए नॉलेज इकोनॉमी मिशन शुरू किया है? नॉलेज इकोनॉमी मिशन जो है यह शुरू किया है केरल गवर्नमेंट ने। केरल राइट आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए मई 2021 में माल और सेवा कर यानी कि जीएसटी से कितना राजस्व एकत्र किया गया। ये जब भी आप पढ़ के जाइएगा या आप एक बार इस तरह के प्रश्न रिसेंटली आंकड़ा लेकर के जाइएगा एग्जाम में, ठीक है। देखिए इसका अनुसार मैं बता देता हूँ, मई 2021 के अनुसार इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हो जाएगा 1.03 लाख करोड़ रुपया, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत की पर्यावरण रिपोर्ट 2021 की स्थिति के अनुसार 2030 एजेंडा के रूप में अपनाए गए 17 सतत विकास लक्ष्यों में भारत की रैंक क्या है? तो भारत जो है इसमें एक सौ सत्रहवें नंबर पर है। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा, एक सौ सत्रहवें नंबर पर है, ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है कि विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 7 जून के दिन मनाया जाता है। पहले तो इस बात को ध्यान रखना है, और विश्व स्तर पर मनाया जाता है। और पूछा गया है कि 2021 में इसका थीम क्या था। अच्छा 7 जून तो अब समाप्त हो गया है, 2022 का भी थीम आपसे पूछा जा सकता है। 2022 का पहले जान लीजिएगा, सेफर फूड बेटर हेल्थ, या मैं लिखता हूँ सेफर फूड बेटर हेल्थ, ये 2022 का थीम है, ठीक है, ये याद रखेंगे, सेफर फूड बेटर हेल्थ। 2021 का हो जाएगा safe food today for a healthy tomorrow, option number B right answer होगा इसका। उसके बाद देखिएगा कि सीबीएसई ने 2021-22 शैक्षणिक सत्र के में कोडिंग और डाटा साइंस को नए विषय के रूप में जो है शुरू करने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो यह साझेदारी जो है किसके साथ किया है यह आपसे पूछा गया है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए यह साझेदारी जो किया है यह किया है माइक्रोसॉफ्ट के साथ, माइक्रोसॉफ्ट इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसने अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2021 जीता? अच्छा 2022 का भी विनर अब नाम याद रखेंगे मैक्स वर्स्टेपन है 2022 का। मैक्स वर्स्टेपन जो है ये कहाँ के हैं? तो ये बेल्जियम के हैं। 2021 का आपसे पूछा गया, 2021 का राइट आंसर जो हो जाएगा ये आपका हो जाएगा कौन सा?
बताइए। सर्जियो पेरेज, जो कि कहाँ के हैं? मैक्सिको के हैं, और ये मैक्सिको के हैं, ध्यान रखेंगे। चलिए, रेडबुल के ड्राइवर हैं। हर साल 6 जून को, 6 जून का दिन संयुक्त राष्ट्र द्वारा मान्यता प्राप्त किस आधिकारिक भाषा को मनाने के लिए समर्पित है? देखिए फ्रेंड्स, हर साल जो है 6 जून के दिन संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जो है रूसी भाषा दिवस मनाया जाता है। राइट आंसर इसका रूसी हो जाएगा। रूसी भाषा जो है यह संयुक्त राष्ट्र द्वारा उपयोग में की जाने वाली छः जो आधिकारिक भाषा है उनमें से एक है। अगला प्रश्न कि थेल्स ने हाल ही में भारत के लिए उपराष्ट्रपति और देश के निदेशक के रूप में जो है किसकी नियुक्ति की घोषणा की है? राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए राइट जो आंसर हो जाएगा इसका, ये आपका इसमें से कौन सा हो जाएगा? आशीष सराफ। इसका देखिए आशीष सराफ हो जाएगा, यहाँ बना लीजिएगा, ठीक है। चलिए, यहाँ वाइस प्रेसिडेंट यहाँ होना चाहिए था, तो अंग्रेजी में थोड़ा सा ये उपराष्ट्रपति टाइप का लग रहा है, ठीक है। चलिए, तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आशीष सराफ। उसके बाद देखिएगा कि रज महोत्सव जो है निम्नलिखित में से कहाँ पर मनाया जाता है? तो ये रज महोत्सव या राजा पर्व भी इसको कहा जाता है, राजा पर्वा, यह मनाया जाता है उड़ीसा में, ठीक है। उसके बाद चलिए कि हाल ही में आरबीआई ने भारत बिल भुगतान प्रणाली के दायरे का विस्तार करने के लिए बिलर श्रेणी के रूप में निम्नलिखित में से किसे अनुमति दी है? तो यह अनुमति जो दिया है ये दिया है किसको? मोबाइल प्रीपेड रिचार्ज को, ठीक है, मोबाइल प्रीपेड रिचार्ज। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के लिए 2022-23 की अवधि के लिए अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया है? तो यह देश जो है कौन सा है बताइए। तो देखिए अल्बानिया, ब्राजील, गैबॉन, घाना और संयुक्त अरब अमीरात सहित ये सभी जो देश हैं इनको 2022-23 के कार्यकाल के लिए गैर अस्थायी सदस्य के रूप में जो है इनको निर्विरोध चुना गया है। तो यहाँ पर देखिए राइट आंसर जो हो जाएगा इसका सभी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है कि उस भारतीय महिला पहलवान का नाम बताइए जिसने पोलैंड ओपन में तिरपन किलोग्राम में स्वर्ण पदक जीता है। तो ये कौन है? यह विनेश फोगाट हैं, विनेश फोगाट हैं, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस बैंक ने ओरेकल और इन्फोसिस के साथ मिलकर के अपने रणनीतिक सहयोग का विस्तार किया है ताकि ओरेकल सीएक्स प्लेटफॉर्म जो है इसके माध्यम से ग्राहक अनुभव को बढ़ाया जा सके। तो देखिए यह जो बैंक है, यह बैंक जो है यह कौन सा बैंक है? फेडरल बैंक है, ठीक है, फेडरल बैंक है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, फेडरल बैंक। क्लियर। चलिए आगे बढ़ेंगे कि डब्ल्यू एच ओ के तकनीकी सलाहकार समूह के मानद सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह जो नियुक्त किया गया है यह किसको किया गया है? तो यह किया गया है मुकेश शर्मा को, ठीक है, मुकेश शर्मा को किया गया है। मुकेश शर्मा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि थोक मूल्य आधारित मुद्रास्फीति मई में खाली स्थान दिया गया कितना प्रतिशत के रिकॉर्ड उच्च स्तर पर पहुंच गई? तो ये कितने प्रतिशत के उच्च स्तर पर पहुंच गई थी? तो बारह दशमलव नौ चार, ऑप्शन नंबर इसका डी जो होगा राइट आंसर हो जाएगा बारह दशमलव नौ चार। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न कर लेंगे कि वैश्विक पवन दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो वैश्विक पवन दिवस जो है यह हर साल मनाया जाता है पंद्रह जून के दिन, पंद्रह जून के दिन जो है राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद देखिए नाटो नेताओं की घोषणा की कि किसके एक निरंतर सुरक्षा चुनौती, कौन जो है एक निरंतर सुरक्षा चुनौती है और वैश्विक व्यवस्था को कमज़ोर करने के लिए काम कर रहा है, तो यह चीन है। ठीक है, राइट आंसर इसका चीन हो जाएगा। चीन एक निरंतर सुरक्षा चुनौती है और वैश्विक व्यवस्था को कमज़ोर करने के लिए काम कर रहा है। अच्छा, नाटो जो है इसका स्थापना कब हुई थी? तो इसका स्थापना 1949 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ब्रुसेल्स, जो कि बेल्जियम की राजधानी है, वहीं पर ब्रुसेल्स में है। क्लियर। टोटल 30 सदस्य देश हैं और सबसे नया यानी कि तीसवां जो सदस्य देश है यह नॉर्थ मैसेडोनिया है। चलिए आगे बढ़ेंगे। खाली स्थान दिया गया है कि एक नई पहल report it don't share it शुरू की है, जो लोगों को अपने प्लेटफॉर्म पर बाल दुर्व्यवहार सामग्री की रिपोर्ट करने और उससे साझा नहीं करने के लिए प्रोत्साहित करती है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा सोशल मीडिया कंपनी फेसबुक। यह फेसबुक की पहल है, फेसबुक इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स टोटल 150 प्रश्न मैंने आपको कंप्लीट करा दिया है। अपना स्कोर आप कमेंट करके बता दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिएगा। मैं आपको अब मैथ के प्रश्नों का उत्तर बता दे रहा हूँ। देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि क्वेश्चन नंबर 41 से लेकर के 50 तक में मैथ के प्रश्न हैं, तो फटाफट मैं इनका आंसर बता देता हूं। एक बार आप लोग भी इसको सॉल्व कर लीजिएगा, हो सकता है कि मेरे से कुछ गलती हो गई हो। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? तो क्योंकि इसका आंसर आएगा वो आपका 89.22 आएगा, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 43 कर लेंगे। देखिए 43 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका इसमें से 23 हो जाएगा। ठीक है, 23 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए 44 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, 44 का करेक्ट आंसर आपका इसमें से देखिए कौन सा हो जाएगा, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। ठीक है, प्लस माइनस ट्वेंटी सेवन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है 45, 45 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये आपका 40.8 हो जाएगा। 46 का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका कितना हो जाएगा, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा इसमें से, इसका आंसर होना चाहिए था 46 का, 46 का correct answer option number E हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि ऑप्शन में नहीं दिया गया आंसर। उसके बाद चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है 47 नंबर, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। 48 का करेक्ट आंसर जो है ये आपका हो जाएगा 48 का ऑप्शन नंबर ई। ठीक है, option number E right answer हो जाएगा। 49 का करेक्ट आंसर जो है 49 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और 50 जो कि आखिरी क्वेश्चन है मैथ का, इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा।